हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हमारा फर्स्ट चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है cell, fundamental unit of life. तो हम आज हमारा फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि हमें इस चैप्टर में पढ़ना क्या क्या है, कंटेंट कौन कौन से कंटेंट्स हैं जो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम सेल के बारे में पढ़ेंगे, तो सेल की डेफिनेशन देखेंगे, उसके बाद सेल की डिस्कवरी देखेंगे कि सेल को किसने डिस्कवर किया था। डिस्कवरी के बाद हम पढ़ेंगे डिफरेंट पार्ट्स ऑफ सेल, कि सेल जो है वो किन किन पार्ट से मिलके बनी होती है, किन किन चीज़ों से मिलके बनी होती है। तो सेल के मेनली तीन पार्ट्स होते हैं जिनसे मिलके बनी होती है, सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस। अगर हम सेल मेम्ब्रेन की बात करें तो सेल मेम्ब्रेन जो है किसी भी सेल की आउटर कवरिंग होती है जो सेल के अंदर प्रेजेंट होती है। सेकंड पार्ट है साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म क्या होता है? साइटोप्लाज्म सेल के अंदर जो फ्लूइड मटेरियल प्रेजेंट होगा उसको हम बोलेंगे साइटोप्लाज्म। थर्ड पार्ट जो होगा सेल का वो क्या होता है? न्यूक्लियस। न्यूक्लियस एक ऑर्गेनल है जो सेल के सेंटर में प्रेजेंट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? न्यूक्लियस। अगर हम साइटोप्लाज्म की बात करें तो अभी हमने बोला कि ये फ्लूइड मटेरियल होता है जो किसी सेल में प्रेजेंट होता है, तो उसके अंदर बहुत सारे ऑर्गेनल्स भी प्रेजेंट होते हैं। ये कौन कौन से ऑर्गेनल्स हम चैप्टर में पढ़ने वाले हैं ये देख लेते हैं। Mitochondria, lysosomes, nucleus, endoplasmic reticulum, Golgi apparatus, plastids and ribosomes. ये सब ऑर्गेनल्स हम फर्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। तो अब हम सबसे पहले सेल की डेफिनेशन देख लेते हैं कि सेल होता क्या है। तो अगर हम सबसे पहले अगर हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात करें, मतलब जो लिविंग है वो सब किससे मिलके बने होते हैं? जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स इस अर्थ के ऊपर प्रेजेंट होते हैं वो सब के सब सेल से मिलके बने होते हैं। सेल जो है वो सारे ऑर्गेनिजम्स को बनाती है। तो अगर हम सेल को एक एग्जाम्पल से समझें तो जैसे हम किसी घर का एग्जाम्पल ले लेते हैं, ये हमारी कोई भी बिल्डिंग है, कोई घर है, तो ये किस चीज़ से मिलके बना होता है? इसमें बहुत सारी रूम्स होते हैं। रूम किससे मिलके बनते हैं? दीवारों से, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी दीवार होती हैं, दीवार से मिलके ही रूम बनता है। लेकिन ये दीवार किससे बनती है? ये दीवार बनती है ईंटों से। तो बहुत सारी जब ईंटें इकट्ठी हो जाती हैं तो एक दीवार बनाती हैं। उसी तरह अगर हम माने ईंट जो होती है वो बेसिक यूनिट हो गई किसी भी घर की, मतलब इन ईंटों से ही मिलके ये घर बना है, इसलिए हम जो ब्रिक्स होंगी उनको बेसिक यूनिट बोलेंगे किसी भी बिल्डिंग की या किसी भी घर की। उसी तरह अगर हम सेल की बात करें तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे ये मान लीजिए कोई भी प्लांट हो गया या कोई भी एनिमल हो गया, तो इस प्लांट के अंदर बहुत सारी छोटी छोटी सेल्स प्रेजेंट होती हैं जिससे मिलके ये पूरा प्लांट बना होता है। उसी तरह कोई भी ह्यूमन बॉडी हो गया, कोई भी अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म हो गया, उसके अंदर भी छोटी छोटी सेल्स प्रेजेंट होती हैं जिनसे मिलके ये ऑर्गेनिज्म बना होता है। इसलिए सेल को हम क्या बोलते हैं? Cell is the structural and functional unit of life. मतलब स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की। अगर हम स्ट्रक्चरल का मतलब देखें, या स्ट्रक्चरल का क्या मतलब है कि अभी हमने बात की कि जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो सेल से मिलके बने होते हैं। तो मतलब ये जो सेल्स होती हैं ये इकट्ठा होके ऑर्गेनिज्म बनाती हैं, इसलिए सेल जो हैं ऑर्गेनिजम्स को एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती हैं, उनके एक शेप देती हैं, इसलिए सेल को हम क्या कहते हैं? स्ट्रक्चरल यूनिट। उसी तरह सेल्स को हम फंक्शनल यूनिट भी बोलते हैं। या फंक्शनल का क्या मतलब हो गया कि जितनी भी एक्टिविटीज़ लिविंग बॉडी परफॉर्म करती है वो किसकी वजह से होती है? वो सेल की वजह से ही होती है। सेल डिफरेंट एक्टिविटीज़ परफॉर्म करती है और उन सेल की एक्टिविटीज़ का आउटकम होता है जो कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म कार्य करता है। तो सेल क्या होती है? सेल जो होती है स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है, एक ढांचा तैयार करती है किसी भी लिविंग बॉडी के लिए, और फंक्शन जो भी एक्टिविटीज़ लिविंग बॉडी करती है उन फंक्शंस को सेल परफॉर्म करती हैं। तो cell is the structural and functional unit of every living organisms. अगर हम सेल की स्ट्रक्चर डिस्कवरी की बात करें तो सबसे पहले सेल को किसने डिस्कवर किया था? रॉबर्ट हुक साइंटिस्ट थे जिन्होंने नाइन सिक्सटीन सिक्सटी फाइव में सेल को सबसे पहले डिस्कवर किया था। तो अगर हम ये देखें कि उन्होंने सेल को कैसे डिस्कवर किया था, तो उन्होंने खुद खुद का बनाया हुआ एक सिंपल माइक्रोस्कोप लिया था जो उन्होंने खुद से बनाया था। उन्होंने क्या किया, उस माइक्रोस्कोप के नीचे बार्क सेल्स ली, जो हमारी पेड़ की छाल होती है, सबने देखा होगा पेड़ की छाल, तो उन्होंने उस पेड़ की छाल से सेल को डिस्कवर किया था। पेड़ की छाल से उन्होंने कॉर्क की सेल्स ली। कॉर्क सेल्स जो होती हैं वो डेड सेल्स होती हैं। कॉर्क सेल्स से एक थिन स्लाइस बनाई उन्होंने, थिन स्लाइड बनाई, और वो किसके अंडर, माइक्रोस्कोप के अंडर उन्होंने उसको देखा। तो जब उन्होंने कॉर्क सेल को माइक्रोस्कोप के नीचे देखा तो उन्होंने क्या पाया, उन्होंने देखा कि इसके अंदर बहुत सारे कंपार्टमेंट बने हुए हैं, बहुत सारा, बहुत सारे जैसे छोटे-छोटे रूम्स जैसे बने हुए हैं। तो उन्होंने देखा कि ऐसी स्ट्रक्चर हनी कोम जैसी स्ट्रक्चर दिखाई दी उन्होंने। मधुमक्खी का छत्ता तो सबने देखा होगा, उसमें छोटे-छोटे कंपार्टमेंट बने होते हैं, वो कुछ इस तरह का ही दिखाई देता है मधुमक्खी का छत्ता भी। तो उसने जो रॉबर्ट हुक साइंटिस्ट थे उन्होंने इन छोटे-छोटे कंपार्टमेंट्स को क्या नाम दे दिया, सेल का नाम दे दिया। सेल का नाम उन्होंने कैसे दिया, लेटिन लैंग्वेज में सेल का मतलब होता है छोटे-छोटे रूम, मतलब छोटे-छोटे कंपार्टमेंट्स, इसलिए उन्होंने इन कंपार्टमेंट को क्या नाम दे दिया, सेल नाम दे दिया।
तो इस तरह रॉबर्ट हुक ने नाइन सिक्सटीन सिक्सटी फाइव में सबसे पहले सेल की डिस्कवरी की। अगर हम बात करें रॉबर्ट हुक की तो उन्होंने डेड सेल्स को डिस्कवर किया था। जो कोर्क सेल्स होती हैं वो क्या होती हैं? वो डेड सेल होती हैं। लेकिन अगर हम लिविंग सेल की बात करें कि लिविंग सेल सबसे पहले कौन से साइंटिस्ट ने डिस्कवर की थी, तो लिविंग सेल जो है साइंटिस्ट थे एंटन वैन ल्यूवेनहोक। उन्होंने जो है पोंड से वाटर लिया, पोंड वाटर से जो है सबसे पहले लिविंग सेल्स को डिस्कवर किया था। उसके बाद अगर हम कुछ और डिस्कवरीज की बात करें तो एक साइंटिस्ट थे परकिंज, उन्होंने क्या किया था? प्रोटोप्लाज्म को डिस्कवर किया था। तो अगर क्वेश्चन में आपके ये आ जाए कि सेल को सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था और उसमें मेंशन ना हो कि डेड सेल को डिस्कवर किया था या लिविंग सेल को, तो हम बोलेंगे रॉबर्ट हुक ने डिस्कवर किया था। अगर क्वेश्चन में ये हो कि लिविंग सेल्स को सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था तो आंसर हो जाएगा एंटन वैन ल्यूवेनहोक। उसके बाद सेल थ्योरी दी थी, उसके बाद डिस्कवरी के बाद हम देखेंगे सेल थ्योरी। तो सेल थ्योरी हमें क्या बताती है? दो साइंटिस्ट थे, कौन-कौन से? स्केल्डन एंड स्वेन। ये दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने सेल थ्योरी दी थी। अब उन्होंने उस, इस थ्योरी में क्या बताया था देखते हैं। उन्होंने बताया था कि सारे के सारे जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो सब सेल से मिलके बने होते हैं। अभी जैसे हमने डेफिनेशन में बात की थी कि cell is the structural and functional unit of life, तो उन्होंने भी यही कहा था कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो सेल से मिलके बने होते हैं। और सेकंड पॉइंट क्या था उनकी थ्योरी का कि जो सेल होती है वो फंक्शनल यूनिट होती है लाइफ की, मतलब जितने भी फंक्शंस होते हैं वो सेल परफॉर्म करती है। तो ये दो पॉइंट्स बताए थे उन्होंने सेल थ्योरी में, श्लाइडेन एंड स्वान ने, कि सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म सेल से मिलके बने होते हैं और ये सेल जो होती है बेसिक यूनिट होती है लिविंग ऑर्गेनिजम्स की। बेसिक मतलब कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो सेल से मिलके ही बने होते हैं। लेकिन उसके बाद ये तो साइंटिस्ट ये नहीं बता पाए थे कि ये सेल्स आती कहाँ से हैं, मतलब ये बनती कैसे हैं। एक सेल तो ठीक है, लेकिन एक सेल से दो सेल, तीन सेल ये कैसे बनती है। तो एक साइंटिस्ट थे वर्को, उन्होंने वर्को ने क्या बताया था कि New cells arise from pre existing cells. मान लीजिए ये कोई भी सेल है तो इससे जो भी न्यू सेल्स बनेंगी वो इसी सेल से बनेंगी। ये सेल डिवाइड होके क्या बना लेती है, दो सेल बना लेती है। इन दो सेल से फिर डिवीजन होगा, फिर चार सेल, इस तरह से नई सेल्स बनती जाती हैं। तो उन्होंने एक पॉइंट और ऐड किया क्या कि न्यू सेल्स जो है, नई सेल्स हैं वो पुरानी सेल से ही बनती हैं। तो सेल थ्योरी क्या हो जाएगी, सेल थ्योरी में तीन पॉइंट्स आ जाते हैं। All living organisms are made up of cells, cell is the functional unit of life and new cells arise from pre existing cells. ये किसने बताया था, वर्क्यो ने। और जो पहले दो पॉइंट्स है वो किस, कौन से साइंटिस्ट ने बताए थे, श्लाइडेन एंड स्वान ने।
उसके बाद स्टूडेंट्स अगर हम टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स की बात करें सेल के बेसिस के नंबर के ऊपर, तो कौन कौन से टाइप्स होते हैं, कितने टाइप्स के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ये देख लेते हैं। On the basis of number of cells there are two types of organisms. Number पे, नंबर के बेस पे, सेल के नंबर के बेस पे दो टाइप के सेल ऑर्गेनिजम्स होते हैं, unicellular organisms and multicellular organisms. अगर हम यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो सिंगल सेल से मिलके बने होते हैं, मतलब उनमें एक सिंगल सेल ही जो बॉडी की जितनी भी एक्टिविटीज़ होंगी वो परफॉर्म करती हैं। जैसे चाहे सेल को डाइजेशन करना हो, चाहे रेस्पिरेशन करना हो, चाहे कुछ भी सिंथेसिस करनी हो, जो भी काम होगा वो एक सिंगल सेल ही परफॉर्म करेगी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में। अगर हम एग्जाम्पल्स की बात देखें यूनिसेलुलर में कौन-कौन से ऑर्गेनिजम्स आते हैं, अमीबा, पैरामीशियम। उसके बाद अगर हम मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो मैनी सेल से बने होते हैं, मतलब एक से ज़्यादा सेल से वो बहुत सारी सेल्स मिलके मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स को बनाती हैं, उनमें एक से ज़्यादा सेल का नंबर होता है। तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में अगर हम प्लांट्स, एनिमल्स, ह्यूमन बींग्स, ये सब के सब कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं। उसके बाद अगर हम सेल की शेप एंड साइज़ की बात करें तो सेल जो होती है वेरी करती है शेप में और साइज़ में, मतलब ये नहीं है कि सारी की सारी सेल्स एक ही शेप की होती है या एक ही साइज़ की होती है, नहीं, ऐसा नहीं होता। सेल की डिफरेंट शेप होती है और डिफरेंट साइज़ भी डिफरेंट डिफरेंट होता है। अगर हम सेल की शेप की बात करें तो ये राउंड भी हो सकती है, स्फेरिकल, ओवल, कैसी भी इनकी शेप हो सकती है और उसी तरह साइज़ भी इनका वेरी करता है। ये एक साइज़ की सारी सेल एक साइज़ की नहीं होती। और शेप में अगर हम देखें नर्व सेल का अलग शेप होती है, हमारी आरबीसी होती है वो अलग शेप की होती है। इसी तरह सेल की शेप जो है अलग-अलग होती है। कुछ सेल जो होती है वो इरेगुलर शेप में होती हैं। जैसे अगर हम अमीबा की बात करें तो अमीबा का कोई रेगुलर साइज़ नहीं होता, ये वैसे तो ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म ही होता है, तो इसकी यह सिंगल सेल से मिलके बना होता है, इसकी कोई डेफिनेट शेप नहीं होती, ये इरेगुलर शेप में होता है। लेकिन कुछ सेल्स ऐसी भी होती हैं जिनकी डेफिनेट शेप होती है, जैसे हमारा नर्व सेल हो गया, आरबीसी, इनकी क्या है डेफिनेट शेप है। लेकिन अगर हम अमीबा, अमीबा की बात करें तो ये इसकी इरेगुलर होती है शेप। जो स्मॉलेस्ट सेल की बात करें अगर हम, तो स्मॉलेस्ट सेल कौन सी होती है, सब जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें स्मॉलेस्ट सेल होती है माइकोप्लाज्मा। कौन सी होती है, माइकोप्लाज्मा। इसका साइज देखें तो हम 0.1 से 0.5 माइक्रोमीटर तक होता है। यूनिट जो होगी हम इसमें माइक्रोमीटर यूज़ करेंगे। 0.1 टू 0.5 माइक्रोमीटर। इसको माइकोप्लाज्मा को हम क्या बोलते हैं? पीपीएलओ भी बोला जाता है। पीपीएलओ का क्या मतलब होता है? प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म ठीक है? तो बच्चों याद रखना, सबसे स्मॉलेस्ट सेल कौन सी होती है? माइकोप्लाज्मा। इसका साइज़ कितना होता है? 0.1 टू 0.5 माइक्रोमीटर। इसको हम प्लाज्म प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म पीपीएलओ भी बोलते हैं। तो उसके बाद ये था सेल शेप एंड साइज़ के बारे में। उसके बाद अगर हम सेल के टाइप्स की बात करें तो दो टाइप की सेल होती है, prokaryotic cell and eukaryotic cell. तो अगर हम प्रोकैरियोटिक सेल को देखें तो प्रो का, यहाँ अगर हम प्रोकैरियोटिक को देखें तो इसमें क्या कौन कौन से वर्ड हैं, ये किस किस से मिलके बना हुआ है? प्रो से और कैरियोटिक से। तो प्रो का क्या मतलब होता है? प्रो का मतलब होता है एंशिएंट, पहले का मतलब बिफोर, जो पहले सेल जो पहले आई थी। और यहाँ कैरियोटिक में अगर हम कैरियोन निकालें तो इसका मतलब होता है न्यूक्लियस। तो प्रोकैरियोट का क्या मतलब हो जाएगा? जो पहले आया था, पहले बनी थी जो सेल, प्रोकैरियोटिक मतलब प्रो जो पहले आई थी। अगर हम यूकैरियोटिक में से किस किस चीज़ से मिलके बना है? You plus karyotic. You का मतलब होता है ट्रू और कैरियोन का मतलब हो जाएगा न्यूक्लियस, मतलब ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है यूकैरियोटिक में। और जो प्रोकैरियोटिक होते हैं इनमें न्यूक्लियस से पहले जो स्ट्रक्चर होती है, मतलब जो न्यूक्लियस जो है इनमें ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता प्रोकैरियोटिक सेल्स में। तो सबसे पहले अगर हम साइज़ की बात करें प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में, तो जो प्रोकैरियोटिक सेल होती है वो स्मॉलर होती है साइज़ में, वो छोटी छोटी होती है, बिल्कुल उनका साइज़ स्मॉल होता है यूकैरियोटिक के कंपैरिजन में। जो यूकैरियोटिक सेल होंगी वो लार्जर होती हैं साइज़ में और जो प्रोकैरियोटिक सेल होंगी वो क्या होती है, स्मॉलर होती हैं साइज़ में। अगर हम सेकंड पॉइंट की बात करें तो जो प्रोकैरियोटिक सेल्स होती हैं वो यूनिसेलुलर होती हैं, लेकिन जो मतलब सिंगल सेल सिंगल सेल होती हैं। और अगर हम यूकैरियोटिक में बात करें तो ये मल्टी सेलुलर भी हो सकते हैं और यूनिसेलुलर, दोनों आते हैं इनमें, यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर, लेकिन प्रोकैरियोट्स में यूनिसेलुलर ही आते हैं। उसके बाद अगर हम न्यूक्लियस की बात करें कि न्यूक्लियस प्रोकैरियोट्स में कैसा होता है, तो जो न्यूक्लियस प्रोकैरियोटिक, किसी भी प्रोकैरियोटिक सेल में जो न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा वो किसी मेम्ब्रेन से सराउंड नहीं होता, वो ऐसे ही बिना कवरिंग के, बिना न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के प्रेजेंट होता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, जो न्यूक्लियस प्रोकैरियोट्स में प्रेजेंट होगा वो ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता, क्योंकि उसके अंदर कोई मेम्ब्रेन, उसके बार बार कोई मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं होगी। न्यूक्लियर, न्यूक्लियस की मेम्ब्रेन को हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो उसके बाहर कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं होती, इसलिए हम इसको बोलते हैं ट्रू न्यूक्लियस नहीं बोलते। तो इसके अंदर क्या होता है, जो ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता प्रोकैरियोट्स में, उसको हम बोलेंगे न्यूक्लियोइड। प्रोकैरियोट्स के न्यूक्लियस को हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोइड। ये बिना न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के होता है।
लेकिन अगर हम यूकैरियोट्स की बात करें तो यूकैरियोट्स में जो न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से सराउंड होता है, मतलब उसके अंदर वेल डिफाइंड मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, एक ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, उसके बाहर से मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, उसको हम बोलेंगे ट्रू न्यूक्लियस। तो यूकैरियोट्स में जो है ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो जो प्रोकैरियोट्स होते हैं वो simple and primitive in nature, मतलब जो प्रोकैरियोट्स होंगे वो सिंपल होते हैं और प्रिमिटिव मतलब वो पहले आए थे। प्रोकैरियोटिक सेल से ही हमारी बाद में जाके यूकैरियोट्स बने थे। यूकैरियोटिक सेल मतलब इसमें चेंजेज होके बाद में ये यूकैरियोटिक, यूकैरियोटिक सेल्स बनी थी। तो प्रोकैरियोटिक सेल जो होते हैं सिंपल और प्रिमिटिव मतलब जो एंशिएंट जो पहले बने थे होती है नेचर में, और ये बिल्कुल सिंपल होती हैं। लेकिन अगर यूकैरियोट्स की बात करें, यूकैरियोटिक सेल की बात करें तो ये जो होती है कॉम्प्लेक्स होती है नेचर में कंपैरिजन टू प्रोकैरियोटिक सेल और फुली डेवलप्ड होती है। उसके बाद जो प्रोकैरियोटिक सेल्स होती हैं हमारी, उनके अंदर बहुत सारी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनलीज एब्सेंट होती हैं। यूकैरियोटिक सेल में सेल ऑर्गेनलीज जो हैं ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन you prokaryotic cell में क्या होता है, सेल ऑर्गेनल्स एब्सेंट होते हैं। ओनली एक ऑर्गेनल प्रेजेंट होती है प्रोकैरियोट्स में, जो कौन सी होती है, राइबोसोम। राइबो याद रखना, ओनली राइबोसोम्स प्रेजेंट होती है प्रोकैरियोटिक सेल्स में, और जो यूकैरियोटिक सेल्स होती हैं उनके अंदर सारी सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं। So students, this was about the difference between prokaryotic and eukaryotic cell. Let's quickly revise all this. What is cell? हमने अभी पढ़ा सेल के बारे में, तो सेल क्या होती है? Cell is the structural and functional unit of life and it was discovered by Robert Hooke in 1665। जो हमारी लिविंग सेल थी वो किसने डिस्कवर की थी? एंटन वैन ल्यूवेनहुक ने पॉन्ड वाटर में। जो प्रोटोप्लाज्म टर्म थी वो किसने दिया था? पर्किन्स ने, साइंटिस्ट थे, उन्होंने प्रोटोप्लाज्म टर्म दिया था। अगर हम सेल थ्योरी की बात करें तो सेल थ्योरी किस कौन कौन से साइंटिस्ट ने दी थी? शेल्डन ने, स्वैन ने। और उन्होंने क्या बताया था कि सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो सेल से मिलके बने होते हैं। Cell is the functional unit of life. वर्कियों ने, साइंटिस्ट ने क्या बताया था, उन्होंने सेल थ्योरी में एक और पॉइंट ऐड किया था कि जो भी नई सेल्स होती हैं वो पुरानी सेल के डिवीजन से ही मिल-, बनती हैं, मतलब new cells arise from the pre existing cells. उसके बाद अगर हम, उसके बाद अगर हम टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो सेल के नंबर के बेसिस पे दो टाइप के ऑर्गेनिज्म होते हैं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म और multicellular organisms. Unicellular organism single cell से मिलके बने होते हैं और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है मोर देन वन सेल से, मतलब मैनी सेल से उनका नंबर बहुत ज़्यादा होता है मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में। अगर हम सेल के शेप और साइज़ की बात करें तो सेल का शेप और साइज़ वेरी करता है, इनका सेम सब सेल्स जो हैं सेम शेप और साइज़ में नहीं होती। स्मॉलेस्ट सेल की बात करें तो स्मॉलेस्ट सेल माइकोप्लाज्मा होती है, इसको हम पीपीएलओ भी बोलते हैं। टाइप्स ऑफ़ सेल की बात करें तो दो टाइप की सेल प्रेजेंट होती है, prokaryotic and eukaryotic. Prokaryotic cell जो है स्मॉलर होती है साइज़ में और यूकैरियोटिक सेल जो है लार्जर होती हैं साइज़ में। प्रोकैरियोट में, प्रोकैरियोटिक सेल में यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स आते हैं और जो यूकैरियोटिक होते हैं उनमें यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर दोनों प्रेजेंट होते हैं। न्यूक्लियस जो है प्रोकैरियोटिक में न्यूक्लियोइड प्रेजेंट होता है, वो किसी मेम्ब्रेन से सराउंडेड नहीं होता, लेकिन यूकैरियोटिक सेल्स में जो है ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, वो मेम्ब्रेन से सराउंडेड होता है। प्रोकैरियोटिक सेल जो होते हैं वो सिंपल प्रिमिटिव होती है नेचर में, लेकिन जो यूकैरियोटिक सेल होंगी वो कॉम्प्लेक्स होती है और फुली डेवलप्ड होती हैं। अगर हम सेल ऑर्गेनल्स की बात करें तो प्रोकैरियोट्स में, प्रोकैरियोटिक सेल में सेल ऑर्गेनल्स एब्सेंट होती हैं, छोड़ के एक ऑर्गेनल को, ऑर्गेनल को जो होती है ribosome, ribosome only ribosome is present in the prokaryotic cell and other cell organelles are absent, but in eukaryotic cell all cell organelles are present.